प्रिय वृश्चिक राशि, आप सभी लोग जानते हैं कि वर्तमान में शनि महाराज की ढैया ने कितना जीवन को तोड़ रखा है। अंदर से आप कितने टूटे हुए हो और बाहर से कितना अपने आप को मजबूत दिखा रहे हो, और वास्तविकता में उस मजबूती के कारण ही अब तक सब परेशानियों से लड़ भी रहे। आज की जो जानकारी है ये बहुत ज़्यादा खास है और शायद यूट्यूब पर इस प्रकार की चीज़ें कहीं और आपको स्पष्ट रूप से देखने के लिए मिले। शनि महाराज जो कि अब जिनके कारण से आपके ऊपर ढैया, तनाव, परेशानी, तरह तरह की चीज़ें आप इस समय वर्तमान में फेस कर रहे हो, तो शनिदेव वक्र होने जा रहे हैं। पिछले वर्ष भी वक्र हुए थे, तब भी आप पर ढैया थी। ढैया के दौरान तब भी कई चीज़ों में जो है उतार चढ़ाव, तमाम तरह की परेशानियां अनुभव करी। इस 2024 में ये जो वक्र पीरियड है, ये एक ऐसा पीरियड है मित्रों कि जो बहुत देखभाल करके गुजारना पड़ता है, पर इस वक्र पीरियड को बहुत अच्छा बनाया जा सकता है, बहुत इसका अच्छा लाभ इसमें लिया जा सकता है, क्योंकि अधिकतर लोग इन्हीं तरह की चीज़ों की जानकारी नहीं देते। बस ये बताते हैं कि ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा, और तमाम तरह की चीज़ें सुन करके बस आप लोग या तो खुश हो जाते हो या नहीं होते तो परेशान हो जाते हो। तो वृश्चिक राशि वालों, आज की वीडियो में आपको शनि वक्र से जुड़ी हुई आपके जीवन पर आने वाली क्या कुछ ऐसी घटनाएं जो होने वाली हैं, जिनका होने का बहुत प्रबल योग बन रहा है, साथ ही कैसे आप इस शनि वक्र को अच्छा बना सकते हो, अपने लिए कल्याणप्रद कर सकते हो, शनि महाराज की कृपा को प्राप्त कर सकते हो, तमाम तरह के विषयों पर आज आपको एक सटीक और बृहद जानकारी मैं देने वाला हूँ। तो चलिए बिना देरी किए शुरुआत करते हैं आज की वीडियो की। वक्र शनि से घबराना नहीं है, बल्कि इस जीवन को स्वर्णिम और सुनहरा बनाना है। नमस्कार, मैं हूं astro shivam pandit और आप देख रहे हैं शनि वक्र का प्रभाव वृश्चिक राशि के जीवन पर। क्या कराएंगे वक्र शनि, क्या शनि की ढैया में होगा आपके साथ। तो मित्रों, आज के कार्यक्रम को देखने के लिए सबसे पहले इस जानकारी को आप अपनी चंद्र राशि के आधार पर देने, देखें। अगर आपको आपकी चंद्र राशि ज्ञात नहीं है तब आपका जो भी नाम है उसके अनुसार भी इस कार्यक्रम को देख सकते हैं। इस जानकारी को समझने के लिए आपको समझना होगा, हमारे बराबर में दिया जा रहा है चार्ट, इसको देख देख करके ही आप चीज़ों को आकलन लगा सकते हैं। देखिए, सबसे पहले हम पॉजिटिविटी से शुरू करते हैं और अच्छे कामना के तो हाथ जोड़ करके एक बारी उस ईश्वरीय इष्ट शक्ति से यही प्रार्थना करूँगा कि आपके जीवन में तमाम तरह के संकट दूर हो जाएं और आपको हर प्रकार की भौतिक उन्नति, आध्यात्मिक उन्नति की प्राप्ति हो। तो वृश्चिक राशि वाले, आप भी यही कामना करते हुए वीडियो में कमेंट जरूर करिए, बाद में कर दीजिएगा हर हर महादेव और आपका जो भी इष्ट है उसका नाम लिख दीजिएगा। तो वृश्चिक राशि वाले, जब वर्तमान में शनि महाराज वक्र होने जा रहे हैं तो वक्र होने का सीधा सा तात्पर्य है कि ग्रह जो है वो बहुत बली होने जा रहा है। ज्योतिष शास्त्र ऐसा कहता है कि जब कोई ग्रह वक्र होता है तो उसके अंदर असीमित शक्तियाँ आ जाती हैं। वो ग्रह इतना पराक्रम, इतना बलवान हो जाता है कि अगर वो कुंडली के अंदर अच्छा फल कर रहा होगा तो फिर वो बहुत बढ़िया फल करेगा, फिर तो वो जो है आनंद कर देगा। वहीं अगर दूसरी तरफ शनि कहीं भी किसी भी कारण से वो अगर ख़राब है तो फिर उसके खराब फल में वृद्धि होगी। बस यही कर्क राशि के तनाव की, टेंशन की मुख्य कारण है। आपने तमाम तरह की ये वीडियो देखी होगी, ये जानकारी सुनी होगी और अब आप उस टेंशन को लेकर के कहीं ना कहीं आपके दिमाग में वो चिंता चल रही होगी कि भाई अब तो शनि खराब और खराब फल देंगे तो अब क्या होगा क्या। तो मैं इसका एक आपको <clears throat> क्लैरिफिकेशन देना चाहता हूँ कि मित्रों, वृश्चिक राशि वालों, ऐसा नहीं है कि शनि यहाँ पर बुराई फल कराएंगे, क्योंकि शनि जब वक्र होते हैं या कोई भी ग्रह जब वक्र होता है तो उसमें उसको एक लाभ भी देना होता है और वो लाभ बहुत ज़बरदस्त होता है। और यहाँ शनि महाराज जो लाभ आपका दे रहे हैं, आप देख सकते हैं अपनी राशि जो ग्रीन कलर का जो हाउस हो रखा है ना, बिल्कुल ग्रीन, बस ये समझ लीजिए इसी घर का हर अच्छा फल आपको शनि महाराज यहाँ प्रदान करेंगे। तो बात आती है कि क्या पॉजिटिव परिवर्तन होगा। सबसे पहले, उससे पहले मैं आपको बताऊं कि शनि वक्र से कैसे लाभ लिया जा सकता है, कैसे किसी की भी कुंडली के अंदर शनि वक्र हो तो वे कौन से काम हैं जिनको करके शनि प्रसन्न होते हैं और वक्र काल में वही काम सबसे ज़्यादा करने चाहिए। तो वृश्चिक राशि वाले, शनि महाराज के वक्र होने पर, शनि कौन है? न्याय के देवता हैं, कर्मों को प्रधान मानते हैं, कर्मों का फल प्रदान करते हैं। तो शनि जब वक्र होते हैं तो ऐसे में कुछ चीज़ों का बहुत ही दृढ़ता से संकल्प शक्ति को मजबूत करके हमें काम करना चाहिए। शनि के वक्र प्रभाव में अच्छा फल प्राप्त करने के लिए नियमित दैनिक दिनचर्या में सुधार और अपना पूर्व मूल्यांकन करना, यही वक्र काल में ज्योतिष शास्त्र का मत है। ज्योतिष ऐसा कहते हैं कि शनि के वक्र काल में कुछ तगड़ा बदलाव, कुछ नया बदलाव करने से पूर्व अपने ऊपर विचार मंथन करना, अपनी कमियों को निकालना और अपनी कमियों को सुधार में कन्वर्ट करना, उन कमियों के आधार पर योजना बना करके योजनाबद्ध तरीके से वक्र काल में कार्य करना, बस यही शनि वक्र के हर प्रकार के दुष्प्रभाव से बचने का उपाय है। और शनि वक्र काल में लाभ लेने का ये जो मूल मंत्र है वो यही है। दूसरी तरफ आ, एक प्रश्न आता है कि क्या वक्र शनि खराब होते हैं? तो ऐसा भी नहीं है, क्योंकि ज्योतिष शास्त्र ने प्रेडिक्शन करी और कई राजनेताओं की कुंडली पर इसका प्रभाव देखा तो ये पाया कि जितने भी हमारे भारत के राष्ट्रीय महापुरुष हुए हैं, राष्ट्रीय राजनेता हुए हैं या राष्ट्रीय जो बहुत, जिनका मैं दो जनों का नाम भी लूँगा, एक तो सुभाष चंद्र बोस हैं बोस हैं और एक लाल बहादुर शास्त्री जी हैं। इनकी कुंडली में शनि महाराज वक्र थे। तो वक्र शनि के कारण से इनका प्रभुत्व, इनका जो व्यक्तित्व था वो बड़ा प्रभावी था। तो यानी कि अगर शनि वक्र होते हैं तो आप भी इसके अंदर एक बहुत अच्छा कन्वर्टेशन अपने अंदर कर सकते हैं कि आप अपने व्यक्तित्व को निखार सकते हैं, अपने व्यक्तित्व को और ज़्यादा बढ़ा चढ़ा करके या बड़ा बना सकते हैं, या फिर अपने व्यक्तित्व में आपकी वे कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो वास्तविकता में जिनसे दूसरों की सहायता हो सकती है, जिससे आप लोगों की मदद भी करते हो और उस शक्ति को कहीं ना कहीं आप दूसरों के निर्माण में या दूसरों का अच्छा करने के लिए आप उसका यूज़ करते हो। तो यही कुछ परिवर्तन, यही कुछ चीज़ें होती हैं जिसमें वक्र काल में आप अपने आप को डेवलप करने के लिए कोर्सों को सीख सकते हो, नई नई चीज़ों को ज्वाइन कर सकते हो, आध्यात्मिक उन्नति को प्राप्त कर सकते हो। तो यहाँ वक्र काल में अपने ऊपर काम करना, अपने ऊपर शोध करना, यही एक मूल मंत्र यहाँ पर होता है। चलिए अब बात करेंगे कि शनि महाराज आपको क्या-क्या लाभ दिलवा रहे हैं। आप ये तो समझ ही गए होंगे कि वक्र काल में कैसे शनि से लाभ लिया जाता है। तो जैसे कि मैंने कहा कि शनि यहाँ पर आपको तृतीय भाव का फल करेंगे, यानी तृतीय भाव से संबंधित आपको लाभ को मिलना है। तो तृतीय भाव मित्रों क्या है? तृतीय भाव मित्रों मेहनत, आपका पराक्रम, आपका जज्बा, आपका जुनून, आपकी ताकत, आपकी शौर्यता। तो शनि जब तीसरे घर का फल करेंगे तो साफ साफ सी बात है भैया कि इस समय आप अपनी ताकत, अपनी शौर्य, आप अपनी छुपी हुई शक्ति, आप अपनी जो शक्तियां सबके सामने हैं उनका सर्वाधिक प्रयोग करके लाभ प्राप्त कर सकते हैं। जी हाँ, यहाँ शनि सीधा सीधा आपके पराक्रम को बढ़ा रहे हैं, यानी मेहनत आपकी बढ़ रही है। मेहनत के साथ साथ आपको जिज्ञासु प्रवृत्ति भी और महत्वाकांक्षी भी शनि महाराज बना रहे हैं। देखिए वक्र काल में क्या चीज़ होती है ना कि व्यक्ति बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षी हो जाता है, उसके लक्ष्य भी बहुत ज़्यादा, और कई बार तो लक्ष्य से वो इधर उधर भटक भी जाता है। क्योंकि आपने महसूस किया होगा कि आप कई बार जिस चीज़ को सोचते हो आपका जो लक्ष्य है वो बार बार बदल रहा है। बस यही आपकी जो नुकसान का एक मेन कारण है कि अगर आप लक्ष्य से बार बार ना भटकें और एक ही लक्ष्य को बना करके सीधा उस पर कार्य करते रहें तो यहाँ आपका कार्य सफल भी हो सकता है। यहाँ देखिए क्या देखा जा रहा है कि छोटे भाई बहन और आपके जितने भी निजी रिश्तेदार हैं, आपसे आपसे संबंध जिन्होंने बना रखा है, उनमें से कई रिश्तेदारों में <clears throat> आपके साथ में क्या है ना वाद विवाद की स्थिति पहले से उत्पन्न हुई होगी। वाद विवाद होने के कारण से आपसे में खटास पैदा हो गई, बा, बातचीत बंद हो गई। तो अगर ऐसा आपके छोटे भाई बहनों के साथ में हुआ है या आपके बहुत निजी जो आपके रिलेशन में तो उन लोगों के साथ में हुआ है, तो ये स्थिति जो है शनि महाराज सुधार सकते हैं। शनि का वक्र प्रभाव बहुत अच्छा आप इसको कर सकते हैं। आप देखेंगे जब तीसरे घर का शनि फल करेंगे तो जो भी लोग यूट्यूब है, इंस्टाग्राम है, फेसबुक है, सोशल मीडिया से जुड़ करके व्यवसाय या व्यापार करते हैं, उन लोगों को विशेष तरक्की, विशेष लाभ शनि महाराज की कृपा से इस समय प्राप्त हो सकता है। मैंने फिर कहा है, दोबारा फिर कह रहा हूँ, तीसरे घर पर शनि का फल मिलने का कारण का मतलब यह है कि आप अपने खुद के अंदर एक बेहतर सुधार कर सकते हो, अपने आप की पर्सनैलिटी को बढ़ा सकते हो, आप अपने ऊपर एक प्रोफेशनल वर्क, आप जिस भी काम को कर सकते हैं, आप चाहे इंजीनियर हैं, चाहे आप आ, कुछ भी काम करते हैं, चाहे आपका व्यवसाय है, एक आप इस समय जिस काम में हो और उस काम के लिए व्यक्ति की कैसी पर्सनैलिटी होनी चाहिए, उसका बोलना, उसका चालना, उसका व्यवहार, उसके कपड़े, उसके बोलने का तरीका, सब कुछ, तो आप अपने आप को कहीं ना कहीं उसमें ढालने का प्रयास कर सकते हो और इससे आपको काफ़ी लाभ मिलेगा भी। जो लोग पहले से ही सिंचाई विभाग से जुड़ करके काम करते हैं, मीडिया विभाग के अंदर हैं पहले से, उन लोगों के विशेष तरक्की इस समय हो सकती है।
और एक चीज़ और, यहाँ पर जिन लोगों को श्वास तंत्र में यानी कि सांस लेने में किसी प्रकार की समस्या थी, कोरोना काल में जो लोग पहले से पीड़ित हुए उन पर बाद में वृश्चिक राशि वालों पर असर रहा। निश्चित तौर पर स्वास्थ्य का अभी मैं आपको बताऊंगा अभी कि क्या क्या आपके साथ में वर्तमान में चल रहा है, क्यों आप इतने परेशान हो रहे हो। तो स्वास्थ्य से जुड़ी समस्याओं पर भी शनि महाराज राहत देंगे। आपको शौर्य प्रदर्शन करना, लोगों के बीच अपना प्रभुत्व दिखाना, आपको चीज़ों को प्रूफ करके दिखाना, साबित करके दिखाना, ऐसा इस समय आपको ये चीज़ें आपके जहन में होंगी और आप काफ़ी हद तक जो चीज़ कहोगे उसको करके भी दिखा दोगे। यहाँ इसका परिणाम यह होगा कि लोग आपकी तरफ आकर्षित होंगे और आपसे संबंध बनाने का प्रयास करेंगे, साथ ही आपसे कनेक्शन स्थापित करेंगे। यानी लोगों का जो आपके तरफ से जो खंडन हो रहा था, जो लोग आपसा सोशल गैदरिंग बिल्कुल बंद हो गई थी, वो कहीं ना कहीं लोग मित्रता के भाव से आपके पास में आ रहे हैं, आपसे जुड़ रहे हैं, आपकी चीज़ों से कुछ ना कुछ चाहे सीखने के लिए, चाहे किसी भी लालच के कारण से भी आपके साथ पास में आए हैं, परंतु इस समय लोभ लालच या किसी भी कारण से लोग आपसे संपर्क जरूर जोड़ेंगे। अब यहाँ आपको ये भी समझना है कि आपको भी ये जब हो रहा है तो शनि आपको लाभ के लिए चीज़ करवा रहे हैं, तो आपको किसी व्यक्ति का दिल नहीं दुखाना है, सब व्यक्ति को साथ में लेकर के चलना है। लेकिन नज़दीकी कुछ संबंधों का सुख है, जो आपके मित्रवत हैं, जो आपके भाई बहन बंधु हैं, जिनसे काफ़ी बोलचाल ख़राब हो गई, तो इसमें देखा जा सकता है कि हो सकता है कि आपका दोबारा से उनसे वार्तालाप शुरू हो जाए, कोई रूठा हुआ मित्र दोबारा आपसे मन जाए। वक्र काल के अंदर ये स्वाभाविक दिखाई दे रहा है। हाँ, शनि जैसे तृतीय का फल करेंगे तो आपने महसूस किया होगा पिछले समय में कि जब कोई ऐसा निर्णय था जिसमें आपको लगता था कि अरे ये मेरे से गलत हो गया तो मेरा बहुत नुकसान हो जाएगा, मेरी काफ़ी हानि हो जाएगी, और हिम्मत जो है उस लक्ष्य, उस संकल्प को पूरा करने के लिए या हाँ करने के लिए या उस काम में आगे बढ़ने के लिए वो नहीं आ रही थी। तो ये हिम्मत जो नहीं आ रही थी, जब शनि तृतीय का फल करेंगे तो आपको हिम्मत प्रदान करेंगे। लक्ष्य के प्रति आपको चाहे कठिन से कठिन कितना भी तगड़ा संकल्प आपको लेना पड़े उसको भी पूर्ण कराएंगे। परिवार में कोई व्यक्ति की तबीयत अचानक से आपको सुनाई आएगा या आपके परिवार में कोई निजी व्यक्ति जिससे आप काफ़ी, जिसके अंदर से आपने मन में पहले ये सोचा था, जब आपको पता लगा था कि उस व्यक्ति की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है या कोई बहुत तगड़ी क्रॉनिक बीमारी के अंदर, जो अब मैं नाम नहीं लूँगा, बीमारियाँ बड़ी गंदी गंदी होती हैं, तो कोई ऐसा आपके घर परिजन का व्यक्ति जो बहुत क्रॉनिक बीमारी से पीड़ित है, उसके आप देखोगे कि इस वक्र काल के अंदर उसके स्वभाव में, उसके बीमारी में आपको राहत देखने के लिए मिलेगी। तो उससे भी आपका जो है प्रसन्न मन रहेगा कि भैया भगवान ने बहुत अच्छा किया है। यहाँ देखिए, ये एक चीज़ मैं देख पा रहा हूँ कि जो लोग वैज्ञानिक क्षेत्र के अंदर जाना चाहते हैं, रिसर्च स्कॉलर बनना चाहते हैं, इसके अलावा डॉक्टरी की पढ़ाई करना चाहते हैं, या खेल कूद विभाग या फिर जिम, शारीरिक मेहनत के जितने भी काम हैं जिसमें आप अपने शारीरिक बल का प्रयोग ज़्यादा करोगे, तो उन सभी कामों में यहाँ पर आपको प्रॉफिट और लाभ मिल सकता है। फिर चाहे वो सेना में भर्ती होना हो, पुलिस विभाग में जाना हो, या फिर जिम या फिर योगा का आपको इंस्टीट्यूट बनाना हो, सब में आपको लाभ मिल रहा है। देखा जा सकता है कि खुद के पराक्रम से आप अपने भाग्य को मजबूत करेंगे। इस महीने शनि महाराज आपको ये वास्तविकता में आ, महीना कह रहा हूँ, इस पूरे टाइम पीरियड में एक सौ उनतालीस दिन का टाइम पीरियड है, पंद्रह नवंबर से लेकर आपका 30 जून से लेकर के 15 नवंबर तक का, तो एक सौ उनतालीस दिनों तक यहाँ शनि महाराज का जो प्रभाव है वो आपको इस समय मिल रहा है। तो शनि अब यहाँ पर देखा जाएगा कि एक बात हुई कि शनि यहाँ पर आपको लाभ दे रहे हैं। अब बात करें कि अगर लाभ ही लाभ दे रहे हैं तो वक्र शनि के बारे में कितना निगेटिव क्यों बोला जा रहा है। तो मित्रों ऐसा है, जब कोई ग्रह वक्र होता है ना, तो जिस घर में वक्र हो रहा है कहीं ना कहीं उस भाव से संबंधित चीज़ों में एकदम से हमें परिवर्तन सा महसूस होता है। तो यहाँ देखा जा रहा है शनि कहाँ वक्र हो रहे हैं, आपके सुख के घर पर, आपके चतुर्थ स्थान पर, जहाँ ग्यारह नंबर लिखा हुआ है, मूल त्रिकोण राशि में शनि वर्तमान में है। तो यहाँ अब देखेंगे तो चतुर्थ भाव पर होने के कारण से आपको ढैया, ढैया के कारण से आपको अलग अलग तरह की परेशानी ये फेस करनी पड़ रही है। तो जाहिर सी बात है कि अगर वक्र शनि होंगे, चतुर्थ से थोड़ा सा आपको बदलाव देखने के लिए मिलेगा, तो निश्चित तौर पर इसका मतलब यह है कि आप पर शनि की ढैया में कुछ ना कुछ राहत इस समय मिलने वाली है। देखा जा सकता है कि जो पैसों की लगातार बर्बादी हो रही थी, बार बार आपको एक काम, छोटे छोटे कामों को आपको सक्सेसफुल करने के लिए बार बार यात्राएं करना, लोगों से मिलना, और एक बार तो काम में बन ही नहीं रहा था, तो तीसरी बार, चौथी बार, पांचवी बारी में जाकर के आपका काम बना है। छोटे छोटे से काम, पता चला आधार कार्ड अपडेट करवाना है या वो किसी जरूरी कार्य में लगना है, तो ये बड़े काम जो है ना, ये छोटे कामों से जुड़े हुए थे। जब ये छोटे काम ही नहीं हो रहे तो बड़ा काम तो फिर कहाँ से होगा। तो यहाँ पर ये चीज़ें इस समय कम प्रयासों में ही सफल हो जाएंगी, और जब ये सफल हो जाएंगी तो बड़े लक्ष्य की ओर आपका जो ध्यान है वो ऑटोमेटिकली केंद्रित हो जाएगा। यहाँ आपका देखा जाएगा इस समय, आप खुद देख लेना कि मेहनत के बाद ही आपको इस समय सफलता मिलेगी। यहाँ वक्र काल में अगर आपको कोई गुड न्यूज़ मिल सकती है तो केवल और केवल उन लोगों को जो लगातार मेहनत से पीछा नहीं हट रहे हैं। अब देखा जाएगा कई कर्क कई वृश्चिक राशि वालों को इस समय क्या है कि आलस्य की प्रवृत्ति जागेगी, आलस्य का प्रभाव के अंदर जाएगा। क्यों? क्योंकि शनि की दृष्टि आपकी राशि पर भी है, उसके बारे में रहता आपको मैं जानकारी दूंगा। सब कुछ करते हुए भी आपको लगातार विषम परिस्थितियां महसूस होंगी कि जो परिस्थितियां हैं ये काफ़ी जो है विषम जो है बनती जा रही है, कठिन बनती जा रही है। जब आप जैसे किसी कार्य के प्रति आगे जाओगे वो काम सफल हो जाएगा, उसके बाद किसी दूसरे कार्य के लिए आप जाओगे, दूसरा कार्य भी आपका सफल हो जाएगा, और जब तीसरे कार्य के लिए जाओगे तब जा कर के आपको महसूस होगी कि आप कोई सा भी काम कर रहे हो, कहीं ना कहीं उस काम को आप पूरा तो कर रहे हो, पर वो काम आपका पहले से हार्ड होता जा रहा है। और ये चैलेंजिंग परिवर्तन शनि का आपकी राशि पर प्रभाव या दृष्टि होने से हो रहा है। देखेंगे तनाव की जो स्थिति है वो इस वक्र काल में पहले के मुकाबले या पहले के मुताबिक कुछ ज़्यादा देखने के लिए जरूर मिल सकती है। उसका कारण, बहुत बड़ा कारण है कि यहाँ पर शनि जैसे वृश्चिक राशि पर आपके रिलेशन हुए, आपका पारिवारिक जीवन हुआ और आपका करियर का जीवन हुआ, इसमें आपका सामंजस्य जो है वो बैठने नहीं दे रहा। यही मुख्य कारण है कि आप इन सब चीज़ों को बैलेंस कर पाने में बड़ी ही मुश्किल का अनुभव कर रहे हो। तो इन सभी चीज़ों से आपको लाभ कैसे मिलेगा? आप के फैसले जो हैं, जो आप फैसले लेते हो इस समय ढैया के प्रभाव से वो काफ़ी गलत हो रहे हैं। डिसीजन्स में आपको जो है समझ में नहीं आ पा रहा है कि इस चीज़ का क्या डिसीजन लेना चाहिए। माता की सेहत में लगातार गिरावट हो रही है, माता से संबंध कहीं ना कहीं खराब हो रहे हैं। देखा जा रहा है कि जो भूमि मिलने वाली है, किसी चीज़ का सुख मिलने वाला है, कोई प्रॉपर्टी मिलने वाली है, तो मिलने से पहले ही उसमें भांजी लग रही है या वो प्रॉपर्टी अल्प सुख मात्र आपको प्राप्त हो रहा है उसमें कि आप थोड़ा बहुत हुआ बाकी सब कुछ किसी और को दे दिया गया। तो ये ये क्या है ना, ये अब तक शनि का यहाँ पर थोड़ा प्रभाव ढैया के कारण से देखा जा रहा है। इसीलिए मैं कह भी रहा हूँ कि भैया इस समय कोई ज़्यादा बड़ा इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, ज़्यादा बड़ा परिवर्तन भी नहीं करना है। तो यहाँ पर इन सभी चीज़ों में शनि के सारे ढैया के प्रभाव में कमी देखने के लिए मिलेगी, यानी आपको सुकून, रिलैक्सेशन थोड़ा सा मिलेगा। रिश्तेदार हों चाहे सगे संबंधी हों, जो आपको इस समय नीचा दिखाने का पूरा पूरा प्रयास कर रहे थे। क्या होता है, कई बार वृश्चिक राशि वालों के साथ में हुआ, वे पार्टी में गए, वे कहीं और गए, आप के कुछ सगे बंधुओं ने आपको नीचा दिखाया या अपने अपने को स्ट्रांग होने का उन्होंने एहसास कराया, जिसके कारण से आप कहीं ना कहीं तो डिमोटिवेट जरूर हुए हो और अपने आप को आपने बहुत ही नीचे समझ लिया है कि आप जो है उनसे ऊपर नहीं उठ सकते। क्योंकि जीवन में जब परेशानियां आती हैं और वे जब परेशानियां सॉल्व नहीं होती तो हर व्यक्ति का यही हाल होता है। पर शनि महाराज की कृपा से वो सेल्फ डिमोटिवेशन, मोटिवेशन, सेल्फ जो आपको डिमोटिवेट हो रहे थे वो मोटिवेशन में बदलेगा, यानी आपका पराक्रम बढ़ेगा, काम करने की आपकी लगन जागेगी। दोबारा से आप चीज़ सोचोगे कि भैया मेहनत है तो सब कुछ है, मेहनत नहीं तो कुछ भी नहीं, जाहिर सी बात है। तो शनि की यहाँ पर हमने ये चीज़ें बताई कि शनि किस भाव का आपको अच्छा फल कर रहे हैं और किस भाव में थोड़ी सी आपकी जो समस्या वो कम कर रहे हैं। दोनों ही चीज़ें पॉजिटिव हैं, दोनों ही चीज़ें में हमने कोई नेगेटिव, नेगेटिव कब से शुरू होता है तो उससे ध्यान दीजिएगा। शनि की दृष्टियाँ ध्यान दें, शनि की जो तीसरी दृष्टि है ये आपके षष्ठम भाव के अंदर है, जहाँ एक नंबर लिखा हुआ है। इसका क्या तात्पर्य है? इसका मतलब सीधा सा यह मतलब है कि इस समय यहाँ आपको शनि इस भाव से संबंधित लाभ जरूर देंगे। लगातार क्या है, देखा गया है कि शनि जब बिना वक्र करके षष्ठम को देख रहे थे, नीच राशि पर शनि के प्रभाव था, तो यहाँ लोग लगातार आपके काम पर, आपके ऊपर टोक लगा रहे थे, बार बार नज़र लगा रहे थे। इसके कारण से कोई ज़रूरी काम के लिए, मीटिंग के लिए आप निकले तो आपकी तबीयत खराब हो गई, घर से कोई कॉल आ गया, घर में कोई एकदम विपदा आ गई, तो आपका ज़रूरी काम छुटा और आप उस काम में चले गए। तो ये चीज़ें अब शनि इनको काफ़ी हद तक कंट्रोल करेंगे। कर्ज में डूबते चले गए जो लोग, जिनकी स्थिति लगातार खराब होती चली गई, एक के बाद दूसरा कर्ज लेना पड़ रहा है और कर्ज उतरने का नाम नहीं ले रहा। तो ये बात मैं हकीकत कहूँ कि भैया कर्ज लेने की आदत तो आपको ये छोड़नी पड़ेगी। इसे कहते हैं गंदी आदत का जन्म लेना और उस गंदी आदत के प्र, को बार बार जब हम जीवन में लाते हैं तो बड़े बड़े संकटों का पैदा करना। शनि अगर षष्ठम को देख रहे हैं तो ये अच्छा मौका है। मैंने पहले कहा है आप खुद में सुधार कर सकते हो। जो भी आपके जीवन की गलत आदतें हैं, गंदी आदतें हैं, चाहे फिर वो मादक पदार्थ का सेवन करना हो, चाहे फिर बार बार किसी से पैसा मांगना हो, चाहे फिर <clears throat> किसी भी विपरीत परिस्थितियों में बार बार आपको गलत गलत विचारों का आना हो, इन सब में आप सुधार कर सकते हो। और देखा जाएगा जिनकी कमर में दर्द है, जिनके नाक कान गले से संबंधित दिक्कतें हैं, वो दिक्कतें कहीं हद तक ठीक होंगी। शत्रुओं द्वारा लगातार जो लोग परेशान हो रहे हैं, कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं, कहीं शत्रु आगे आपके ऊपर जो है आघात कर रहे हैं, कहीं शत्रु पीछे से आपको आघात कर रहे हैं। तो ये शत्रु पर एक प्रकार से कसर कंज लगने वाला और उन पर रोक लगने वाली जो शनि की दृष्टि है वो काम करेगी। इसको कहते भी हैं कि व्यक्ति आप ना उतना डिस्टेंस बना लोगे जिससे व्यक्ति से आपको लगेगा यहाँ से नुकसान होने वाला है कि वो आपके पास ही नहीं आ पाएगा। जब पास ही पास ही नहीं आएगा तो नुकसान होने की संभावना फिर बनती ही नहीं है। पर चिंता करने की क्या बात है, थोड़ी सी इस वक्र काल में जिन लोगों पर थोड़ा मुकदमा चल रहा है, जिन वृश्चिक राशि वालों के ऊपर कोई कोर्ट केस चल रहा है, उन लोगों को अगर वे किसी भी प्रकार की झूठी गवाही इस समय देते हैं या अपनी तरफ से झूठा परिवर्तन करने के प्रयास करेंगे तो उन्हें जरूर शनि परेशान कर सकता है, क्योंकि ऑटोमेटिकली शनि आपका इस समय वैसे तो आपको आ, कोई भी मुकदमा है वो आपके पक्ष में लाने का प्रयास कर रहा है, पर शनि झूठ को, गलत बातों को बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करते हैं। झूठे फसाद में घसीटने का काम जिन लोगों ने आपको किया है, कई लोग वृश्चिक राशि वालों के ढैया के चलते हुए गलत आरोपों में आए, उनके करियर पर उनको उनके करियर पर उनको दाग लगा करके और गलत बात बोल करके करियर से बाहर निकाल दिया गया, नौकरी छूट गई, आप मान सम्मान और पद प्रतिष्ठा की हानि हो गई, घर परिवार के लोग भी वो सम्मान नहीं कर रहे थे जिस सम्मान के आप लायक थे, यानी कि सब कुछ कर लिया, सबके लिए कर लिया, उसके बाद में भी अपने लिए कुछ नहीं। तो यहाँ इन सभी चीज़ों में भी कुछ ना कुछ गिरावट, कमी देखने के लिए मिलेगी। विश्वासघात हुआ है। अब वृश्चिक राशि वाले ऐसे कितने लोग हैं जिन्होंने, जिनके साथ में ये सारी चीज़ें देखने के लिए मिल रही हैं कि हाँ इन प्रेजेंट ये काम चल रहा है आपके साथ में, कि जिस काम, जिस व्यक्ति को आपने अपने साथ लगाया कैसे प्रॉफिट होगा, वो धोखा दे करके चला गया, लगातार उसने आपके ऊपर और ज़्यादा नुकसान आपका कर दिया। तो यहाँ एक चीज़ और है कि जो चीज़ें, जो गलतियाँ गुप्त रूप से करी गई और उनके ऊपर कहीं ना कहीं अब भी आप उस उनकी भरपाई कर रहे हो बार बार, तो ये जिस कारण से हुई, किस रिलेशन से हुई, जिस व्यक्ति के आपके जीवन के अंदर आने से हुई, उस व्यक्ति को टाटा बाय बाय कहने वाला ये अवसर बहुत अच्छा है। ऐसे किसी भी व्यक्ति से आप बिना डरे, बिना झुके उससे अपनी कल्टी काट सकते हो और उसे कह सकते हो भैया तू अपने रास्ते और हम अपने रास्ते। शनि महाराज की जो एक दृष्टि है, सातवीं दृष्टि, ये आपकी जा रही है करियर भाव पर, दसम भाव पर। अब यहाँ पर सबसे ज़्यादा परिवर्तन और सबसे ज़्यादा बदलाव आपका इस अवधि में देखा जाएगा, आपकी जॉब, आपका व्यवसाय, आपकी नौकरी। अब यहाँ थोड़ा संभलने वाली और सतर्कता की बात है। क्यों? क्योंकि सिंह राशि जो है वो सूर्य की राशि है और शनि सूर्य का कैसा संबंध है आप सभी को पता है, पिता पुत्र में मतभेद। तो यहाँ व्यवसाय के क्षेत्र में काम बदलना आपको या नौकरी बदलना, अपनी तरफ से परिवर्तित करना कष्टदायी साबित हो सकता है।
कोशिश करिएगा कि जो चैलेंज आपको मिल रहे हैं, जो काम आपको मिल रहे हैं, इनको एज अ चैलेंज एक्सेप्ट करके आप इस समय काम को और बेहतर करके अपने जो भी आपके अधिकारी हैं उनको दो। साथ ही इस <clears throat> समय में आप यदि अपने किसी वर्क प्लेस के अधिकारी की कोई बुराई, कोई गलती या उसने आपको कुछ कहा, वो जानकारी आप अपने किसी साथ में बैठने वालों को बताते हो तो वही सबसे बड़े शत्रु का रोल निभाएंगे और आपकी पर्सनैलिटी को आपकी जॉब के अंदर ख़राब करने का काम करेंगे। देखा जाएगा आप अपना कौशल, कौशल जो है, अपनी मेहनत जो है उसे साबित करने का प्रयास करोगे, पर कोई व्यक्ति आपकी मेहनत को चुरा सकता है। अब लोग कहेंगे मेहनत कैसे चुराई जाती है? मेहनत साफ तौर पर चुराई जाती है कि कोई व्यक्ति कितना भी करे, आप उसके ये बोल लो कि इसको तो ये आइडिया मैंने दिया था, इसको तो ऐसा करने के लिए मैंने बोला था। किसी ने अगर आपने कुछ गलती, गलती से आपके साथ कुछ गलती हो गई तो वहाँ पर वो और चार बातें आपकी तरफ से ऐड कर देगा कि ये तो मुझे पहले ही बोल रहा था कि इसको इसका ऐसे बदला लेना है, ऐसा करना है। यानी कि अनर्गल बातें, अनर्गल प्रलाप आपके खिलाफ आपके वर्क प्लेस पर लोग इस तरह की षड्यंत्र जो बातें हैं ये करने का प्रयास करें, क्योंकि शनि का दृष्टि आपको इन सभी से लड़ते हुए आगे बढ़ना पड़ेगा। शनि आपको मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम जरूर प्रदान करने के योग बना रहे हैं, पर आपको अपना बचाव करते हुए इस समय अवधि को निकालना है। अब इसके लिए क्या उपाय कर सकते हैं कि आप हो सके तो अपने वर्क प्लेस की कितनी कोई भी बातें हैं, पर्सनल बात को प्रोफेशनल ना होने दें, प्रोफेशनल बात को पर्सनल ना ले, लेने दें। अपने पर्सनल चीज़ों को आप इस समय अपने जो है जॉब प्लेस पर भी आपको शेयर नहीं करना है। करियर के लिए क्या है, देखा जा सकता है आपको कोई दूर भेज दिया जा रहा है, आपको कोई टिपिकल टास्क दिया जा रहा है, आपको ऐसा कोई काम दिया जा रहा है जो आपने अब तक नहीं किया और आप अपने अधिकारी वर्ग से ये बात कह रहे हो कि भाई मैंने काम अब तक नहीं किया है, आप मुझे क्यों किसी और को भी दे सकते हो, पर नहीं, फिलहाल आपको ही। तो ऐसा इसीलिए मित्रों कि यहाँ शनि आपकी समय परीक्षा ले रहे हैं और अगर आप ये तमाम तरह के काम कर लेते हो या जो काम आपने नहीं किया है वो भी सीख लेते हो, तो शनि इसी चीज़ को सिखाने के लिए तो यहाँ पर आ रहे हैं। और आपने क्या है कि अपनी एबिलिटी को, अपने पराक्रम को क्या मैं नहीं कहूँगा उसको चीज़ को मना कर दिया, या फिर आपको दबाव और टेंशन लगने लगी, तो ऐसा नहीं करना है। इसमें आपको ज़्यादा से ज़्यादा, हाँ, काम में किसी चीज़ की हेल्प की आपको आवश्यकता है, किसी व्यक्ति की हेल्प चाहिए तो आप अपने बॉस से कह करके मांग सकते हो। सार्वजनिक गलतियों को जो मतलब आपकी जॉब पर जो सब लोग कर रहे हैं automatically time to time work को डिलीवर ना करना, लोगों की कहा सुनी में आ जाना, गलत लोगों की बढ़ाई कर देना, है ना, और अच्छे लोगों के साथ में ना बैठना या अच्छे लोगों को जो अपना दुश्मन समझना, इस तरह की जो चीज़ें जो सार्वजनिक गलतियां होती हैं वो आपसे भी इस समय हो सकती हैं। बस केवल आप पर इसका थोड़ा ज़्यादा प्रभाव रहेगा औरों के अपेक्षा, क्योंकि शनि की दृष्टि आपके वर्क प्लेस पर पहले से ही पड़ रही है। टीम लीडर से नोक झोंक ना हो जाए, आपके वर्क प्लेस पर वाद विवाद ना हो जाए, इसका विषय ध्यान रखिएगा। बाकी आपका कोई मुख्य प्रयोजन है वो जरूर सिद्ध होगा, सफल होगा, पर शुरुआत में उसमें कोई ना कोई व्यक्ति अड़चन डालने का काम जरूर करेगा।
इसके अलावा मित्रों, शनि की जो तीसरी जो दशम दृष्टि है वो जाती है सीधा आपके वर्क प्लेस, आपके खुद की राशि पर। तो सबसे बड़ा परिवर्तन है आपके अपने ऊपर। आपको इस समय अपने ऊपर <clears throat> किसी भी प्रकार के परिवर्तन से बचना है, किसी भी व्यक्ति के चक्कर में अपने अंदर जो है बदलाव नहीं करना है। शनि एक चीज आपको जरूर बदलाव करेंगे, वो क्या है, अपने गलतियों को छोड़कर उन गलतियों को सही करना, इस पर आपको जरूर फोकस करना है। बाकी आपको व्यक्तित्व के अंदर बदलाव नहीं करना। अब इसका पहला प्रभाव क्या होगा, शनि की अगर मंगल की राशि पर दृष्टि है तो जाहिर सी बात है कि इस समय ऊर्जा जैसे कि पराक्रम बढ़ेगा, पर यहाँ काम करने का मन तो करेगा पर काम को कल पर टालोगे, आज नहीं कल करेंगे, कल नहीं परसों करेंगे। कहीं ना कहीं हिम्मत जो है, जो काम करने में एक अनजाना डर है, अनजाना भय है, वो आपको जो है सताने लगेगा। कहीं वो काम गलत ना हो जाए, कहीं उस काम के से मेरे को किसी तरह का नुकसान ना हो जाए, इस तरह के तमाम तरह की बातें। पर जो सबसे बड़ी दिक्कत है या सबसे बड़ी यहाँ पर चिंता करने के लिए वाली बात है कि आप इस समय अपने स्वास्थ्य का जरूर ध्यान रखें, क्योंकि आप मोटर व्हीकल चलाते हैं या आप किसी ऐसे स्थान पर जा रहे हैं जहाँ पे एडवेंचर वाला कोई स्थान है, गहरी नदी के पास में घूमने के लिए जा रहे हैं, या फिर किसी प्रकार की आप स्काई ड्राइविंग कर रहे हैं, एडवेंचर वाले कार्य कर रहे हैं, क्योंकि शनि आपके पराक्रम बैठ करके आपका मन करेगा इस तरह की चीज़ों को करने का। उस अवस्था में आपको चोट लगने की, नुकसान होने की आशंका यहाँ पर दिखाई बन जाती है। यहाँ देखिए एक चीज़ और है, आप इस समय जब सारी चीज़ों को एक साथ में लेकर के चलोगे तो आपको रिलैक्स होना बहुत आवश्यक है इस समय, नहीं तो आपके चेहरे पर क्या उदासी का भाव साफ साफ दिखाई देगा, क्योंकि शरीर जब थका थका महसूस रहेगा, उसकी सारी एनर्जी जो लूज हुई है वो आपके चेहरे पर आकर के दिख जाएगी। तो यहाँ कार्य में सही गलत का निर्णय लेने में जब भी आप संकोच करें तब आप अपनी कुंडली का विश्लेषण करवा सकते हैं या फिर अपने किसी निजी ऐसे व्यक्ति से बात कर सकते हैं जिसे बात करके जो आपको सही मार्गदर्शन देता हो। देखेंगे, देखा <clears throat> कुछ कार्य आपके अचानक सिद्ध होंगे, साथ ही कुछ काम को सिद्ध करने के लिए आपको अतः मेहनत करनी पड़ेगी, बहुत सारे उसमें अवरोध आएंगे, अपने आप को बार बार आपको साबित करना पड़ेगा, बार बार आपको और चीज़ों में सफलता देंगे, पर ये चीज़ें आपको अंदर से बहुत स्ट्रॉन्ग कर देंगी, बहुत आपको लाजवाब कर देंगे, आपके व्यक्तित्व को स्ट्रॉन्ग कर देंगे। तो इस तरह से आप इन सभी चीज़ों को फॉलो करके आपको क्या बचाव रखना है, वर्क प्लेस पर आपको वाद विवाद से बचना है, झूठी गवाही में नहीं पड़ना पड़ना है, अपने अधिकारी की किसी को बुराई नहीं करनी है, अपने घर की कोई जानकारी आपके वर्क प्लेस पर नहीं देनी है और लगातार अपने अंदर सुधार करना है। यही इस शनि वक्र का प्रभाव है और यही आपको आने वाले समय में 30 जून से लेकर के 15 नवंबर 2024 तक करना है। कैसे आप शनि के वक्र काल को अच्छा कर सकते हो, कौन सा उपाय आपको करना चाहिए, तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि शनि के लिए जितना हो सके समय दान करें, काले रंग की चीज़ों का दान करें, काले कंबल का, काले कपड़ों का, सरसों के तेल का दान करें और भीगी उड़द भिगा करके 41 दिन किसी भी शनिवार से शुरू करके लगातार 41 दिन तक उसको अगले दिन सुबह पक्षियों के लिए डालना प्रारंभ कर दें।
ये उपाय करें। साथ ही पंचमुखी हनुमत कवच का और हनुमान जी के सामने सरसों के तेल का दीपक प्रज्वलित करें। शनिवार को शनि चालीसा का पाठ और बजरंग बाण का पाठ करना आपके लिए बेहद कल्याणकारी साबित होगा। तो मित्रों, आशा करता हूँ कि वृश्चिक राशि की शनि वक्र पर जो भी हमने प्रभाव था वो साझा किया। वीडियो कैसी लगी कमेंट जरूर करिएगा, बताइएगा जरूर। और आपके साथ में वर्तमान में कौन सी परेशानी सबसे ज़्यादा आपको परेशान कर रही है ये भी कमेंट कर दीजिएगा। चलिए स्वस्थ रहिएगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और आपके लिए कुछ अच्छी सी जानकारी लेकर के आएंगे। तब तक आप अपने सभी दुख, अपनी सभी दिक्कतें आप हमें जो है कमेंट करो, हम उनको पढ़ करके शीघ्र अतिशीघ्र उनका रिप्लाई करने का प्रयास करेंगे। चलिए स्वस्थ रहिए, माँ श्री विद्या आपका कल्याण करे। ओम श्री विद्याय नमः।